Hello friends, welcome to Super IAS and we are going to start our news analysis. तो आज 9th फरवरी के न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो न्यूज़ है वो कोपरा से जुड़ा हुआ है। Cabinet committee on economic affairs ने अप्रूवल दिया है कि MSP that is minimum support price को बढ़ाना होगा कोपरा के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए। कोपरा इज़ नथिंग बट आप देख रहे हैं जो नारियल का एक फॉर्म होता है, इसको आप घर में यूज़ भी करते हैं, तो यही कोपरा होता है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि कोपरा क्या है तो it is a form of coconut, याद रखना है। इस पे एमएसपी को बढ़ाने की बात चल रही है और बढ़ाया जा रहा है 2018 के सीज़न में। तो इंपॉर्टेंट है एमएसपी को जानना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है। It is a form of agriculture market intervention undertaken by the central government. तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक स्टेप उठाया जाता है मार्केट को सिक्योर करने के लिए, खास करके एग्रीकल्चर मार्केट को सिक्योर करने के लिए, और किसी भी प्रोड्यूस पे यानी किसी भी क्रॉप पे वो डिसाइड कर सकते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस को, और श्योरिटी इंश्योरिटी देता है फार्मर्स को उनके प्रोडक्ट्स के लिए। तो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट पॉइंट तो ये भी याद रखना है कि इसको अनाउंस किया जाता है सोइंग सीज़न में। जब भी क्रॉप को उगाने की बात चल रही होती है, जो सोइंग सीज़न होता है, तभी इसको अनाउंस किया जाता है ताकि जो फार्मर हैं वो बेझिझक इस काम में आगे बढ़ें और अपने क्रॉप का प्रोडक्शन करें। तो पर्टिकुलर क्रॉप्स के लिए इसको अनाउंस किया जा सकता है, ये भी आपको याद रखना है। हर किसी के लिए एमएसपी नहीं होता है, बहुत आ, कम ऐसे क्रॉप्स होते हैं जिस पे एमएसपी का प्रावधान दिया जाता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का प्रावधान रखा जाता है। इसका मतलब ये होता है कि फार्मर्स को ये कहा जाता है कि आपके इस क्रॉप का मिनिमम प्राइस तय किया जाता है, मिनिमम प्राइस इतना होगा, अगर मार्केट में आपका क्रॉप नहीं बिकता है, आपका जो प्रोड्यूस है, जो प्रोडक्ट है वो नहीं बिकता है, तो गवर्नमेंट उनसे वो प्रोडक्ट खरीद लेती है उस प्राइस पे। लेकिन फार्मर्स के पास पूरी आज़ादी होती है कि तय किए हुए एमएसपी से वो ज़्यादा दाम पर अपना सामान बेच सकते हैं। अगर नहीं बिकता है तो वो इस मिनिमम प्राइस पर अपना सामान सरकार को फिर दे देते हैं स्टोरेज के लिए। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है एमएसपी क्या होता है। And prices are decided by CCEA, जो cabinet committee of economic affairs है वो इसकी प्राइस डिसाइड करते हैं कि क्या प्राइस रखी जाए उस क्रॉप की on the base on the recommendation of the commission of agriculture cost and price. तो सीएसीबी का रिकमेंडेशन मिलता है सीसीईए को और फिर प्राइस तय की जाती है। नेक्स्ट न्यूज़ है पाम्पादुम शोला नेशनल पार्क। तो इम्पॉर्टेंट है, ये कहाँ है, सबसे पहले इसका लोकेशन पता कीजिए। तो इसका लोकेशन है वेस्टर्न घाट में, ये southern portion of western Ghat में है ये पार्क। और अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि नीलगिरी मार्टन का एक ये जगह है, नीलगिरी मार्टन के लिए जाना जाता है पाम्पाडोम शोला नेशनल पार्क। नीलगिरी मार्टन भी इंपॉर्टेंट है एनवायरनमेंट के एस्पेक्ट से, पूछा जा सकता है क्वेश्चन नीलगिरी मार्टन पर भी, और ये इस पार्क पे भी कि ये कहाँ पर है। तो याद रखिए साउदर्न पोर्शन के, वेस्टर्न घाट के साउदर्न पोर्शन पर ये है ये नेशनल पार्क, और नीलगिरी मार्टन के लिए जाना जाता है। नीलगिरी मार्टन जो है वो एंडेमिक है वेस्टर्न घाट Neel Nilgiri marten looks like a civet और अ मंगूज इनको मंगूज या फिर सीवेट की तरह ये दिखते हैं। And it most prefers higher altitudes तो ये सारे इसके फीचर्स है प्लीज़ इसको याद रखें, हो सकता है यूपीएससी पूछ ले इस क्वेश्चन को, नीलगिरी मार्टन के बारे में पूछ ले। तो ये हायर एल्टीट्यूड पे रहना पसंद करते हैं और ये वेस्टर्न घाट के एंडेमिक स्पेसीज हैं। Nilgiri marten was a solitary animal ये सॉलिटरी एनिमल हैं। इसके अलावा इनकी जो संख्या है वो काफ़ी कम रह गई है अब, हज़ार से भी कम की संख्या में अब ये रह गए हैं, बचे हुए हैं। और though not much studies were taken Nilgiri marten, बहुत ज़्यादा स्टडीज़ हालाँकि नहीं की गई है इस पर, बट इसको wild life protection act seventy nineteen seventy two के तहत शेड्यूल टू में रखा गया है। तो याद रखेंगे नीलगिरी मार्टन किसमें है, शेड्यूल टू में है wild life protection act 1972 के अंडर में। इस तरीके से दिखती है नीलगिरी मार्टन, ये है। और इनका जो आईयूसीएन स्टेटस है बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखें। थ्रेटेंड में वल्नरेबल कंडीशन में है, ठीक है, थ्रेटेंड स्पेसीज है ये, वल्नरेबल में अभी आती है, तो याद रखना है। नीलगिरी मार्टन की जो भी तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने देखे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट न्यूज़ है national adaptation fund for climate change. तो ये सेंट्रल सेक्टर का स्कीम है और जिसको कि लाया गया था टू थाउजेंड फिफ्टीन सिक्सटीन में, और इसका उद्देश्य है क्लाइमेट चेंज से निपटना, उसको कंट्रोल करना। तो जिस तरीके का भी अडेप्टेशन और मिटिगेशन को अपनाना है वो क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट को कम करने के लिए, उसके एडवर्स इफेक्ट को कम करने के लिए वो इसमें अपनाया जाता है। The project related to the adaptation in sector such as agriculture, animal husbandry, water, forestry, tourism. तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें याद रखना है आपको। एनिमल, एग्रीकल्चर, हस्बेंड्री और वाटर, फॉरेस्ट्री, ये सारी चीज़ें इंक्लूड है। Are eligible for funding under N A F C C. तो एन ए एफ सी सी के तहत इनको फंडिंग की जाती है। और national bank for agriculture and rural development that is NABARD, तो नाबार्ड जो होती है वही फाइनेंशियल एंटिटी को प्रोवाइड करती है। तो नेशनल इम्प्लीमेंटेशन एंटिटी है ये, आपको याद रखना है, नाबार्ड इन्वॉल्व है इसमें। और ये जो भी इन्फॉर्मेशन हमने देखी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एन एफ सी सी के बारे में आप और भी जान सकते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। नेक्स्ट न्यूज़ है seven heritage site to get disabled friendly facility. तो आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे नाडु के सेवन साइट्स को डिसेबल्ड फ्रेंडली फैसिलिटीज़ के तौर पे बनाया गया है, वहाँ पे इम्प्रूव किया गया है, जैसे कि कैलाशनाथ टेम्पल है, कांचीपुरम और असल केव, ये सारे इंपॉर्टेंट साइट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कल्चर के पर्सपेक्टिव से, उसको डिसेबल फ्रेंडली बनाया गया है, तो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। And the seven sites have been identified under the Adarsh Smarak Abhiyan. तो आदर्श स्मारक अभियान के तहत इनमें काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन किया गया है, इनको बहुत एडवांस बनाने की कोशिश की गई है। And as a part of the scheme, A S I under the ministry of culture initially identified 25 ancient sites.
टोटल 25 एंशिएंट साइट्स को जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया उन्होंने आइडेंटिफाई किया था, लेकिन उसमें अभी ये जो सात साइट्स हैं उनको उन्होंने डेवलप भी कर दिया है and all necessary tourist facilities including wifi, security, signage, जितनी भी एडवांस्ड फैसिलिटीज़ होती हैं उसको वहाँ पे इक्विप कर दिया गया है। तो इंपॉर्टेंट है ये। और अब आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। पृथ्वी टू मिसाइल से जुड़ा हुआ है। It is indigenously developed nuclear capable missile. दूसरा स्टेटमेंट है it is a surface to air missile and it has a strike range of more than 500 kilometre. तो हमें बताना है कि कौन सा आंसर इसमें से बिल्कुल सही है। ठीक है, ट्रू फॉल्स सेशन देख लेते हैं। गोलीनाथ ग्रुपर फिश जो हमने कल ही डिस्कस किया है उसके बारे में है, considered as the keystone species of an ecosystem. क्या ये सही है? कल भी डिस्कस किया है, जो गोलीनाथ ग्रुपर्स फिश है वो की स्टोन स्पेसीज तो है ही, साथ में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इसलिए इसको बचाने की कोशिश की जा रही है। की स्टोन स्पेसीज आपको पता होगा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वो उस पूरे एनवायरनमेंट को चैनलाइज करते हैं, रेगुलेट करते हैं, तो इनका होना बहुत ज़रूरी होता है। इस वजह से इनको बहुत प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। तो इसका आंसर यहाँ पे जो लिखा हुआ है स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इट इज़ ट्रू। एंड दूसरा स्टेटमेंट है it is recognised as endangered species by the IUCN। तो क्या IUCN मैंने इसको एंडेंजर्ड रिकॉग्नाइज किया है? पहले ही स्टेटमेंट में मैं इसका आंसर दे चुकी हूँ अभी जस्ट। एंडेंजर्ड नहीं है ये, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। तो जो भी चीज़ क्रिटिकली एंडेंजर्ड है उस पर हमें थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि उस पर हर किसी का ध्यान होता है, तो हो सकता है यूपीएससी का ध्यान भी जा सकता है। तो गोलीनाथ ग्रुपर्स के बारे में ये दो इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ से गेन किया, एक तो वो की स्टोन स्पेसीज है और दूसरा वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ना कि एंडेंजर्ड। फाइन, तो देख लेते हैं which of the following statement is true about this scheme. तो फर्स्ट स्टेटमेंट था कि इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है स्टेट ऑफ कर्नाटका और collaboration with the government of India, जो कि बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और दूसरा स्टेटमेंट था कि ये जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है उसी के तर्ज पे काम कर रहा है, जो लोग हैं उनको हेल्प पहुंचाना इसका काम है, एलपीजी कनेक्शन दे करके, खास करके बीपीएल फैमिलीज़। ठीक है, तो ये स्टेट गवर्नमेंट का स्कीम है, इसको याद रखना है। दोनों ही बिल्कुल सही स्टेटमेंट्स में दिए हुए हैं। और अब आज का टॉपिक देख लेते हैं, कौन-कौन सा टॉपिक हमने डिस्कस किया है। तो हमने एमएसपी की बात की, एमएसपी क्या होता है और कोपरा पे एमएसपी को बढ़ाने की बात चल रही है। फिर हमने जो पापनासम शोला नेशनल पार्क है उसकी बात की है, वहाँ पे जो स्पेसीज़ हैं जो कि वल्नरेबल जोन में गए हैं उनकी बात की है। And national adaptation fund of climate change की बात की है। एंड जो सेवन हेरिटेज साइट्स को डेवलप किया गया है तमिलनाडु में, हमने उसकी बात की है। तो इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हमने देख लिया है। Thank you, thank you very much for being with me here. Thanks a lot, keep studying.